जी असलाम लेकुम रहाम तुल्ला वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल एक और क्रिक्ट मैच प्रिवियो में मैच नमबर 25 स्री लंका वर्सेज इंगलेंड का मैच है जी आज बहुत इंपोर्टन मैच है दोनों टीम्स के लिए दोनों टीम में तीन-तीन मैचिस हारे हुएं इंगलेंड अभी साउथ अफरीका से भी हारे है अफगानिस्तान से भी हारे है और किससे हारा हुएं इंगलेंड न्यूजिलेंड से भी हारा हुएं तो तीन मैच बैग टू बैग हार चुके हैं तो इंगलेंड के लिए बहुत जरूरी है कि कम बैग करना यहां से एक मैच वो जीते हैं, बंगलादेश के खिलाफ, सिरलंका on the other hand, साउथ अफरीका से भी हार है, पाकिस्तान से भी हार है, और अस्ट्रेलिया से भी हार गया, अभी एक मैच वो जीते हैं recently, वो मेरे खिल नेधरलेंड से जीते हैं, तो दोनों के पास दो दो पॉइंट्स हैं भी, ज्या फास्ट बॉलर हैं, बड़े जबरदस फास्ट बॉलर हैं, उन्हें लिया गया है, और इंगलंड के कैम्प की बात सुनाओं आपको तो बेंड स्टोक्स भी जो है, फाम में नहीं नजर आते हैरी ब्रोक भी नजर नहीं आते हैं, डेविड मिलान ने 140 जरूर मारा था लेकि उसके बाद वो खास परफॉमस दे नहीं पाए, उसके बाद जॉन्नी बेरिस्टो हैं, उन्होंने भी एक 50 प्लस स्कोर जरूर किया है, लेकिन वो खास स्कोर नहीं कर पारे हैं, पता नहीं क्या मसले हैं उनके साथ, कॉन्फिडेंस का कमी है, या कोई, वो है, जॉस पटलर भी, एक मैच में सिर्फ स्कोर मारा था पंगल देशी खिलाफ, उसके बाद वो नहीं कर पारे स्कोर, और उन दाधर हैंड, सिरलंका इस क्लिकिंग वेरी वैल, लेकिन उसका जो बालिंग अटेक है, वो खास नहीं है, बहुत खास तो है, लेकिन वो परफॉम नहीं कर पारा पत्रियाना जो उनके सिलिंगी एक्शन वाले बॉलर हैं, वो आउट ओफ वर्ल्ड कप हो गएं, इंजर हो गएं, उनके जगा एक्सपिरियंस्ट आल राउंडर, एंजलियो मैथ्यूज, बहुत सेनियर प्लेयर हैं, जिनका मेरे चौथ था या इसिंग पांचों वर्ल्ड कप है, कुमार संगा कराजी वर्दने के दोर के हैं ये, दोनों टीमें बड़ी कमाल की हैं, सिरलंका के जो टॉप ओटर है, वो बड़ा अच्छा प्रफॉर्मिस दे रहा है, डिफरेंस यही है तोनों के टीम्स में, इंगलंड मैच हार कर आ रही है, और सिरलंका ने मैच ज गए हैं, तो ये सारे प्लेयर्स बहुत अच्छे हैं, अबी मोहिन अली नहीं थे पिछले मैच में, बेंस टोक्स खेले, लेकिन वो भी रबाड़ा की बहल बे आउट हो गए, तीन सो निनानवे मारा था इनोंने, और नहीं कर पाए, चार सो के ताकूब में भी नहीं गए, तो इंग्लेंड शूड परफॉर्म वेरी वेल के वो वर्ल्ड चेंपियन्स हैं, डिफेंडिंग चेंपियन्स हैं, उनके जो ओपनर्स हैं, खास तोर से जोनी बेरिस्टो और डेविड मिलान हो सकता है, में भी इस मैच में चेंज किया जाए, हैरी ब्रूग मिडल आउडर पर खास कर नहीं पा रहे है, अभी पिछले मैच में भी 50 मारी थी उन्होंने, लेकिन वो कोई तना फाइदा नहीं दे पाई टीम को, मोहीन अली, बेंड स्टोक्स, आदिल रशीद का भी बाल इतना नहीं घूम रहा, वान खड़े स्टेडियम में मैच इस के लिए हैं, दो जो भी टीम टास जीते की मुझे लग रहा है, वो पहले बैटिंग जरूर करेगी और तीन साड़े तीन सो, वहाँ पे तीन सो तीस एवरिज स्कोर है, तो मेभी जो भी टीम खेले वो चार सो करे और इंगलेंड मुझे लग रहा है, आज बिलकुल एग्रेसिव माइंड से जाएगी अगर उनकी बैटिंग आजाती है, और अधर हैंड सिरलंका भी केपिबल है, तो सिरलंका भी तेज केलने आएगा बैंगलोरू में, तो लेट्स होब कि हाई स्कोरिंग मैच हो और थ्रिलर मैच हो, मेरी ये खाहिश है कि अच्छा मैच हो, क्योंकि मैचिस का इतना मज़ा आ नहीं रहा, और इंडिया के मैचिस भी संडे को संडे रखे हुआ है इनोंने, तो इतना खास, अभी तक मज़ा नहीं आ रहा, मेभी जब बड़ी स्टेज आए, या नौकाउट स्टेज नहीं जए जब उसने हरा दिया, उसने हरा दिया, तो यह बाहर हो जाएंग इस वीडियो मिलते हैं, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh